ओम शान्ति आप सब लोगों को श्विरात्री की बाप के जन्म दिन की बदाई उसी के साथ आपके भी जन्म दिन की बदाई आपको हम लोगों के बीच में परमशद्य दादी हैं मैं अपनी तरफ से आपकी तरफ से उस परमपिता श्रीव बाबा के स्री चर्णों में सद्धा सुमन अरपित करने के बाद सब की तरफ से दादी को भी नमन रहा हूं दादी के शीचर्णों में प्रणाम अर्पित कर रहा हूँ मेरी दिव्य बेहने जो बैठी है दिव्य भात अगर्ण और आप सभी लोग जो उस दिव्य पत के अनुगामी है वहाँ जाना चाहते है कल हम लोग की एक चर्चा हो रही थी और विशय था भारत की नई सिक्षानी थी इसमें कई विश्य विद्यालों के माननी कुलपत गण थे प्रोफिसर्स थे सब लोग एक जो प्रश्ण उठकर के आया वो प्रश्ण यहां पर मैं रखना चाहता हूं कि जीवन के लिए सफलता ज़्यादा ज़ूरी है या जीवन के लिए सार्थकता ज़्यादा ज़ूरी है इसी से सिक्षा का उद्देश से तैं हो और ये सिक्षा लौकिक सिक्षा से लेकर के पारलौकिक सिक्षा जिस आध्यात्मिक सिक्षा के लिए आप यहां हैं यह दोनों उसमें समाहित है आप सारे लोग इतने लोग बैठे हैं बहुत सारे लोग होंगे बड़े-बड़े पदों पर रहे होंगे या होंगे इस समय आप सारी बहने हैं बहुत सारी आकन ज़ाएं लेकर के आप आई होंगे बहुत सारी सफलता हैं, आपको जीवन में मिली होंगी एक व्यक्ते आईपियर सदिकारी बनता है, आईपियर सदिकारी बनता है प्रोफिसर बनता है, डॉक्टर बनता है, इंजीनियर बनता है और वह जो समाज की समस्याएं है उसकी अपनी समस्या है विभाग की समस्या है यह उसके बीट में जाने के बाद अशांत हो जाता है उसका आनद खंडित हो जाता है वो दुकी रहने लगता है अंदर-अंदर पहु hooks जादा जहूरी है दूसरे की नजर में तो नजर आता है कि वो collector है, commissioner है, बड़े पतपर है, राश्रपती है, प्रधान मंत्री है, लेकिन यह सफलता एन के प्रकारेन प्राप्त करना जीवन के लिए आवश्यक है या जीवन जिसके लिए हम यहां आए हैं उसको सार्थक कर देना आवश्यक है सार्थक्ता जीवन की अपने को पहचानने में है आत्मबोद में है स्वयम को आनन्दित रखने में है जिसमें आपको आनन्द आए जिसमें आपके चेहरे पर शिकन ना आए जिससे आपको शान्त मिल सके और वो शान्त और वो सुख स्थाई हो तातकालिक न हो इसके लिए जो समस्यां आती है सभी लोग इश्वरयन सजीव अभिनासी चेतन अमल सहस्थ सुक्रासी जब आप उस शिव बाबा से चले उस परमात्मा से आत्मा आपकी चली तो उतनी ही शुद्ध उतनी ही शान्त उतनी ही निर्मल उतनी ही आनन्द मई थी जितनी बाबा की थी बीच में क्या हुआ जिससे गर्वर हो गई तो जो इच्छाएं हैं आपकी वो जब सामने आपके आई कैफी आजमी साब एक शेर उन्होंने कहा बहुत बड़े शायर थे उन्होंने कहा कि इंसां की ख्वाहिसों की कोई इंतहां नहीं दो गज जमी भी चाहिए दो गज कफन के बाद एक होती आपके आउशक का प्रभु जिसको जनम देता है हम से लेकर के हम तो सर्वोच सिखर पर उसकी ये मानो तनधारी आत्मा सर्वोच सिखर पर है उससे लेकर के जो सबसे नीचे है कीड़ा मकोड़ा है उसके भी आउशक्ता की पूर्थ जिस समय जनम देता है उसी समय उसको लिख देता है कर देता है कोई ऐसा नहीं है जिसकी जनम देते समय वो सारा कर्म न लिख देता हो सारी आउशक्ताओं की फूर्थ न लिख देता हो जिस तरह से हैं लेकिन जब आपकी हमारी ख्वाई से बढ़ती हैं हम कैसे छलांग लगाएं कैसे यहाँ पोहँ जाएं कैसे वहाँ पोहँ जाएं तब समस्या शुरू होती है बड़ा अच्छा उन्हों ने कहा कि इसकी कोई इंतहा नहीं है उन्होंने वेंगात्मक लगजे में कहा कि दोगज कफन के बाद जमीन भी दोगज चाहिए इतने ख्वाहिसों की लंबी कतार है यह तो ख्वाहिसे हों गई दूसरा जीवन में जिसके लिए आप यहाँ इकटे वे हैं जिसके लिए दादी आपको माग दर्शन देंगी जिसके लिए बाबा इतने बड़े ब्यक्ति थे उस समय आज अरब पती चीज होगी मुझे लगता है कि भाबा उस जमाने में अरब पती खरब पती थे उसको छोड़ कर आए अजो परिवार उन्होंने बनाया वो परिवार भूपों रहा जिस मांट आभू आशनम की बात आप सुनते हैं देख रहे हैं आज जिसको दिव्यतम रूप में देख रहे हैं सारी सुकसुधाएं आपको जहां नजर आती है वहां बाबा अपने पुत्रों के साथ अपनी पुत्रियों के साथ ऐसे भी समय गुजारे कि खाने के लिए बाजरे की रोटी तक नहीं थी बिमार देखते हो गया उसको देने के लिए लौकिक दवा नहीं थी दवा नहीं थी लोग छोड़के जाने लगे दादी बताती है उसमें जानकी दादी भी थी कि बुखार सब को आ गया दवा नहीं थी खाये नहीं थे कई दिनों से भूके थे बेहने छोड़के भाग गए कमसम घर रहेंगे तो दवा मिल जाएगी एक रोटी मिल जाएगी अर उसमें बाबा ने बाजरे कहीं दादी बताएंगी अपनी बिमा कि उसी समय जब सब परशान थे शान तो कुछ लोग थे जब सब अशान थे उसमें शान कुछ लोग थे उनको विश्वास था कि कुछ न कुछ बाबा करेंगे परिच्छाएं चल नहीं वोसी समय कहीं से पैसा आया बाजरे की रोटी उन्होंने बनवाया सब के लिए महा और इसके बाद च्छाँच बुखार में च्छाँच और बाजरे की रोटी दे दिया आप सब तीन दिन चार दिन से खाना न खाये हो बुखार हो और उसमें बाजरे की रोटी सूखी और च्छाँच दे दिया जाए तो और जो बहने थी जिनमें पूरा स्थाईत तो नहीं आ पाया था वो कहीं ये क्या है लेकिन जिन में इस्थायित तो था उन्होंने कहा कि एक दिशाया है इससे ठीक हो जाएंगे उन्होंने रोटी आदी टुकडी जो भी खाया चाच पिया ठीक हो गए और वो दिश्विस्तर पर जाना गया कि उनकी संकल पसकती उनकी आद्यात में किस्ति दिब्बेतम रही नादी अपने उद्बोधन मिलेंगे एक बात होती है ये सारे लोगों में आप अपने जीवन में चाहे जहां हो लाइफ के किसी ने किसी पेज में कन्फ्यूज्ट होते हैं सामाने जीवन में एक क्राइसिस बोलते है जब आपके बडे कहते हैं कि आप बच्चे हो और आपको लगता है कि आप बच्चे नहीं रहे इन दोनों के बीच के सामन जैसे की क्रैसिस आती है, तो कहते हैं डॉलसेंस क्रैसिस जीवन में जीवन में एक दूसरी क्रैसिस आती है जब पैंतालिस पचास साल के उमर में आते हैं, चालिस से पचास साल के उमर में फोड़े से काम जैसे यहां लोग और बैटे होंगे उनको लगता है वो कहते है mid-life crisis उसको बोलते है mid-life crisis में होता है कि आप लेखते हैं कि तो जीवन तो बीट गया कुछ और रह गया हम कुछ नहीं कर पाए करना कुछ और चाहते थे कर कुछ नहीं पाए तब लगता है कि अब क्या करें confused आदमी हो जाता है तो जो ये crisis होती है आपकी adult crisis, mid-life crisis और आपकी terminal crisis जो होती है आपकी अब क्या करें कहा हो जाए इसके लिए एक बड़ा प्यारा कुछ ऐसी पुस्तके होती है एक पुस्तक है मदशाला हरवेंस रहे बच्चन जी ने लिखा पढ़िये तो लगता है कि इसमें तो हाला, प्याला, मदशाला की बात हो रही है शराव की बात हो रही है जब उसके दर्शन में उतरिये तो लगता है कि इसकी आउशक्ता क्या है कि आज इस महान पर को मनाने की आउशक्ता क्या है आज आप इतने सारे लोग अपने जीवन का इतना समय यहां पर दे रहे हैं दादी बैठी है हमारी दिबे बहने बैठी है इसके आउशक्ता क्या थी यहां बैठने की उनका एक दादी उनकी वेक रुबाई है कि मैं मदशाला के अंदर हूं मेर मेरे हाथों में प्याला जीवन का confusion देखिया मैं मदशाला के अंदर हूँ मेरे हाथों में प्याला प्याला में मदशाला भिंबित करने वाली है हाला इस उधेड भुन में ही मेरा सारा जीवन बीत गया मैं मदशाला के अंदर या मेरे अंदर मदशाला कह रहे हैं कि मैं मदशाला के अंदर बैठा हूँ मेरे हाथ हो में इसका जो साद्धी करत है प्याला है प्याला में शराब है और शराब में पूरी मदशाला दिखाई दे रही है आप पानी रहे हैं पानी में पुरा दिखाई देने लिए उन्हें कहा कि मैं इसमें आया हूँ मैं confused हूँ कि ये दुनिया ये उसमें समाहित है या वो मेरे में समाहित है इस्तिति confusion की हो गए कि वो पिता जो है मेरे में समाहित है या मैं पिता में समाहित हूँ कौन कैसा है देट अदेट ये सारी जो confusion की इस्तिति आ गये, उस confusion की इस्तित को धूर करते विए, बाबा ने कहा, कि ये और बीच में चीजें आती है, ये जो confusion की इस्तिति होती है, जिसको सामान्य जन, जिन आत्माओं को खीच कर, दिब्यात्माओं को खीच कर, दादी बताती है, अब सत्यूग आने में जादा देर नहीं है, सुई वहाँ पहुच गई है, बस पहुचने वाली है, जो दोनों सुईयां, एक दूसरे को स्पर्श करने वाली हैं, तो बाबा भी उन्दि ब्यात्माओं को ढूंड रहे हैं, जिन को अपने धाम में ले जाकर के, सत्यूग का न अधादी ने सब छोड़ दिया, बहन जी ने, आपने छोड़ा, ते बड़े परिवार की बेटी थी आप, उस जमाने में जो हम लोग पैदा नहीं हुए थे, उस जमाने में आपने सन्यास ले लिया, किसको छोड़के, पिता उस जमाने में इसके टिव इंजिनियर थे, दि दादी को देख रहे हैं, आप, ले लिया, इस सब के लिए आउशिक नहीं है, ये सब के लिए आउशिक नहीं है, कि सब सन्यासी हो जाँ सब, सब के अपने जीवन के, इस जन्द में आपको कैसे चलना है, वह आपके लिए नियत है, लेकिन जो दादी के लिए नियत किया, उसमें आपके गीता में बात आती है, किया निसा सरव भूते सू. क्या है या निसा सरव भूता नाम, तस्याम जागरते सन्यमी, या स्याम जागरते भूता नाम, सा निसा पश्यन्त मुनिय, जो सुख संपदा लगती है आपको, वैभाव, अध्षासित के वैभो सुतंता के पहले का वैभो बड़ा मकान कार ए वो सारी चीज़े पद प्रतिस्ठा सुख जो आपके शारीरिक सुख है जो इंद्रियों का सुख है ये सारा जो सामान ने व्यक्ति को उजला प्रतीक होता है सोचते हैं हम इसको ग्राण करें योगी को यही उल्टा प्रतीत होता है ये जो आपका दिन और रात का है जो जिसमें इंद्रियों के सुख में जो वैभो में, पद में प्रतिस्ठा में जो आपको आनन दाता है जो सन्यमी है आप जैसी बेहन, अदादी जैसी लोग उनको उसमें उस दिन में रत नजर आती है कहते हैं ये लक्ष नहीं है ये तो पंचभूतों की आउशकता है शरीर गया जिसके लिए आप इतना सारा, नाना, दोना तेल, फुले, सब लगा करके बाल, मेहदी, सब लगा रहे है आँ, बंद हुई इसको एक दिन भी आपका जो सबसे प्रिय है, वो रखने के लिए तैयार नहीं होता ये आप हैं, और इसी को आप भुगाते हैं, यही तो पलंग पर सोता है यही कार पर चलता है यही दूसरे में चलता है यही चारा है, कि बैले दूसरा खाए बगेर मल जाएं, हमारी पैसा कितने बैंक में कितना जमा होता चला जबाए तो यह जो चीज सोच है शरीर के लिए इसी को सन्य में उल्टा सोचता है कहता है कि इसकी आउशक्ता उससे जूडने के हो सकता है, अपने को पहचानने के हो सकता है, आत्मभोध के आउशकता है और आत्मभोध के साथ वो यह नहीं कह रहा है, कि आप सब को छोड़ दो, रिशी यह कह रहा है, कि इशा वास्यमेदम सर्वुमे जगत्याम जगत तेन त्यक्तेन भुंजी था, मां गिर्धा कस्चित धनम, वो किसी को नहीं कह रहा है, कि संसा छोड़ के बाग जाओ, वो कह रहा है, पूरी तरह से इसको भोगो, और इसका उदाहरण, जब बैस्ट उदाहरण आप देख सकते हैं, तो आप देख सकते हैं, ब्रह्मा कुमारी इसमें, जिनोंने सन्यमी होने के बाद, सन्यास का जीवन लेने के बाद भी, वो सारा कारे कर रही हैं, आपको सिक्षा से ले करके, आपको यहां बैठाने से ले करके, आपके नीचे कालिन लगाने से ले करके, आपको बैस्ट खाना खिलाने से ले करके, वो सारे चीज़ कर रहे हैं लगता है किसमें contradiction हो गया सन्यमी जो हुआ जो आश ले लिया उसो किसके क्या हो शक्ता है ते लगा नहीं हमें इन सारे लोगों को उस रास्ते पर लाना है जब उस रास्ते पर लाना है जहां से उनको आत्म बोध हो सकता है तो उस रास्ते पर सारी चीज़ने इतनी हैं सब उसी की परमपिता शिव की दी हुई है तो जब उसी की बनाई चीज़ें हैं तो त्याज्य कैसे हो सकती है ये संसार जब उसी का बनाया हुआ है तो त्याज्य कैसे हो सकता है तब आपने कहा कि ने इस सन्यास लेने के बाद भी आपके लिए पै अपने सर पे गिट्टी बालू सीमेंट भर के उस मक बनाया आपने आश्रम को आपने लिट्टी बाटू सर पर भर के बनाया आपने बन के बनाया तो बनाने के आउशक्ता क्या पड़ी तो लगता है contradiction हो गया इतना बड़ा बंगला अपना छोड़ के आई और दूसरे में गिट्टी बालू अपने सर पे लाद के दूसरा बनवा रही है बड़ा confusion हो गया भी बात क्या है दोनों में तब वहाँ पर आता है कि रिशी ने कहा है इशा वास्चमिदं सर्वं यत किन जगत्याम जगत तेन त्यक्तेन भुणजी था मागर्दा का सिद्धनम संसार में आए हैं तो आपको कारे करना पड़ेगा जैसे आप जन्नक की तरह राजा भी रहिए अटायच मतल रहिए तेन त्यक्तेन भुणजी था आपने बनाया मगर उससे कोई लिफसा नहीं है आपके लिए बनाया कहा मेरे बच्चे आएंगे बाबा के बच्चे आएंगे तो उनको बैठना है बाबा के बच्चे आएंगे तो उनको सबसे अच्छा क्यों न हम सबसे अच्छा पेड़ा खिलाएं सबसे अच्छा बर्फी खिलाएं तो ये बात आ रही है तो वहां कहीं कहीं ऐसा confusion नहीं आएगा जब आप clear हो जाएगा कि एक सन्यासी एक सन्यासनी एक योगिनी एक सन्यमी ने आपके लिए पेड़ा बना करके गुलगुला बना करके बाबा का जब होता है दुति तो ने कहा कि नहीं ये ताज नहीं है त्याज क्या है सन्यम क्या है आपका जो attachment है ये मेरा है ये आपका है इसको आपने तोड़ दिया ये सब का है सब खुश रहो सब प्रसन रहो प्रसन रहने के बाद आत्मभोद की तरफ बढ़ो उसको छीनो ना दूसरे के ना छीनो संचे न करो दूसरी जीजे ना करो बाबा कभीर ने जो पंती थी उन्होंने एक चीज बस कहा उसको आप जान दिए यहाँ कैफी आजमी साहब ने यह कहा उन्होंने कहा साई इतना दीजिये जामे को तुम समाए मैं भी भूखा ना रहूं साद न भूखा जाए यह आपके यहाँ का चिंतन है भारती मनिश्यों का और उस चिंतन को लिया करके जो दादी है यह जब बहने है केवल कबीर ऐसे हुए यह भाई मान सिंगी जिन्होंने कहा रिशियों कोई भी आप पूरा शास्तर दे लिए सारी लोगे कहते है कि मैं सबसे मैं कुटिल खलकामी सारी इतने तुलसी बाबा भी कह रहे है सुसरे भी कह रहे है लेकिन कबीर क्या कह रहे है साथना की पराकास्टा देखिए जुलाहा बोल है कि सुई चादर सुर नर्मन ओड़ी ओड़ी के महली की नीच दरिया प्रा सुर नर्मुनि जितने भी देवता ब्रेशेस्ट जितने मुनि थे कि सारे लोग इस चादर को ओड़े जो आत्मा की ऊपर इसका लगा है बोड़ी के महली की नीच दरिया लेकिन मैंने क्या किया दो चीज किया इशावास सेमेदम सर्वम यतकिन जगत्याम जगत तेन त्यक्तेन भुंजी था मैंने त्यक्तेन भुंजी था किया तब कह रहे हैं सोईचादरसुर नर्मुनी ओड़ी ओड़ी के महली की नीच दरिया दास कवीर जतन से ओड़ी जोंकी त्यों धर दीनी च दरिया के है दादी एक बताती थी कि हमने ये शरीर जितना दिब्य मिला आत्मा ने ग्रहन किया जो प्रकित से दिब्यतम रूप को लिया पंचभूत दिब्य थे न अशुद्ध नहीं थे उन पंचभूतों को प्राण के साथ आत्मा ने ग्रहन किया और ये बना जैसे बना था उसको बिना मैला किये हुए प्रकित को पुना अर्पित कर देंगे कर्म करने के बाद कभीर ने कहा कि कोई नहीं कहा डंके की चोट पर कभीर ने कहा अब मैं समझता हूँ कि जो ब्रह्मा कुमारी बेहने है जो दादी है ये उसी कभीर की बात को कि सोई चादर की नीच दरिया नास कभीर जतन से ओड़ी जसकी तस धर्दी में चदरिया ये आए यहां ले आने के लिए आपको ये सारा चीजें लोग के जब आज हमको कुछ ज़रुरत नहीं हम सोचते हैं और लिखते चले जाते हैं बोलते चले जाते हैं लेकिन बच्चे को हाथ पकड़ करके कव लिखाते हैं आप न और आज हमको कविता लिखना है तो मन ही मन लिखते लिए हैंगे हो जाएगा बैठे हुए आज उस बच्ची को आपने हाथ जोड़ करके बता रही है थी वही उसके मस्तिस में जाएगा और चला जाएगा तो यह सारी जो लवकिक चीजियां आपको दिखाई दे रही है यह आपको ककहरा सिखाने के लिए है जब आप उस रास्ते पे बैठ चकेंगे तो यह जो पूरा अजपा जाप में चले जाते हैं निरंतर 24 गंटे उस परमपिता से शिव बाबा से आप जुड़ गए आप अपने कारे को करते हुए आप अपने शोचालाय में बैठे हुए उस ब्रह्म में लीन रह सकते हैं जब आप उस सवस्था में पोँच गए उस सवस्था में जब आप मुश्थे सोचते हैं कि यह क्रिया हम कैसे करें का जो तीन एक की और कहते हुए मैं अपनी बात पूरी करूँगा मुझे लगता है कि हम सारे लोग जितने हैं सोचते हैं कि सच भोलेंगे तब बड़ा गड़बढ होगा सच हमें कुरूप नजर आता है सच हम कहते हैं कि हमारा जो व्यक्तित तो है हम सच भोल दें तो बवना हो जाएगा कुरूप हो जाएगा लेकिन जो तीन बातें अभी कहेंगी जिसको लेकर के शिव बाद किया विसे इसता जो शिवस्त पर प्रकास दिदी ने डाला था जो सच है वही सुन्दर है सच के अत्रिक्त सुन्दर देखने में या निशावाला जो हमने किया है सामान ब्यक्त को नजर आ रहा है कि वो दिन है वो उजला जो सच है वो उजला है लेकिन बात सही ये है कि जो सच है सिर्फ वही उजला है सिर्फ वही सुन्दर है और जो सच है जो सुन्दर है वही शिवकारी हो सकता है इसके अत्रिक्त दूसरी कोई बात नहीं हो सकती ये जो बी विशनी कृप शका है तो मेरा आप से आज के माध्धम से जो दादी ने उसर दिया आप लोगो ने जो उसर दिया जो आप में गुण है जो आप को समय मिला है उसको तेन देकते नहीं भुंजी था आप जिस पद पर हैं जुलाहा हैं तो जुराहे का उस कर्म करते हुए अपने को उससे जब जोड देंगे तो डंके की चोट पर कह सकते हैं कि हम जयों कीतियों धरदीनी चदरिया और राश्पती और प्रधान मंत्री भी है यद आप उस पद में उससे लिपसा होगे उससे लिप्त होगे तो आप मेली चदरिया कर दिये आत्मभोध आपको नहीं हो सकता तो यह जीवन जो मिला है यह अमुल्य है साथ कभी इस जीवन के लिए मनुष्य रूप के लिए देवता भी तरस्ते हैं उनको नहीं मिलता और आप सर्वांग पूर्ण यहां बैठे है आपको भगवान ने भौतिक जगत में भी ऐसा बनाया है कि आहां बैठ करके उसके चिंतन के लिए आप समय उता निकाल ले रहे हैं दूसरा एक गरीब आदमी है एक अपूर्ण आदमी है एक मांसी रूप से विक्षिक्त आदमी है वो नहा है बैठ तो यह आप पर बाबा की इनायत है आप पर बाबा की गिफ्ट है इतने गिफ्ट के बाद इसको पूरी तरह से संजो करके सम्हाल करके उस दिशा में बढ़ जाए अपने को उस से जोड़ देजिए त्यक्तिन भुंजी था त्याग पुर्वक इसको पूरी तरह से उप्योग करिए पूरी तरह से उप्योग करिए और जब आप यहां से जाने का समयनियत है तब जोंकी तेओं धरदीनी चदरिया और उस से जाकर के मिल जाएए वो आपकी पृतिक्षा कर रहा है सत्युक के लिए आप सारे लोग बाबा के प्रिये बने आप सारे लोगों की दिब्यात्माएं बाबा से जुड़ तक सत्युक में पुना अउतरित हों इस सुफ कामना के साथ मैं फिर से बहुत बहुत बहनों का दादी का आप सब का आपने सुना और मुझे से ब्यक्ति का जो न तो सन्यासी है न योगी है न सन्यमी है बिशुद रूप से एक सांसारिक ब्यक्ति है उसकी भी बात इतने बड़े नरातल पर जो आद्यात्मिक्ता से शराब हो रहा है आपने सुना इसके लिए आप को आभार वो इसके लिए बाबा को आभार कि उसने मुझसे कुछ बुलवाया जो कुछ एक सामान इवेक्ति क्या कर सकता है न चिंतन कर सकता है न उसका मनन कर सकता है न सन्यम कर सकता है सब को आभार के साथ पुना आपको एक बार बहुत बहुत बधाई शिवरात्री की बाबा के जनम दिन की बधाई और आपको अपने जनम दिन की बधाई बहुत बहुत बधाई दान्यवाद शिवरात्री की बधाई यहां के जोके भूले बाग्रभात आये शिवरा आपोह में संसार की खोले कोईे जिस हमन दरिस आरा बदल रहा अब देन सत्यों को ने में शिर्फिता का जंदा घर रहा संसार के कोले को मंदल सारा बदल रहा अब देल सक्रीक होने में शिर्फिता का जंदा घर रहा है हर बीती को सेकेंड में फुल स्टाप लगाकर तीब पुर्शार्थ में सफलता पाएंगे परचिंतन परदर्शन परमत से मुक्ट रहे परोपकारी बनेंगे ओम शान्ती सब सत्यों में सत्य महान शिव है गीता का भगवान कल्यान करी कौन एक शिव परमात्मा पतित पावन कौन गीता ग्यान दाता कौन हम क्या चाहते हैं राम राज कैसे आएगा राज योग से राज योग सिखलाने वाला कौन एक शिव परमात्मा द्वार खड़ा है शिव भगवान पाँच बिकारों का दोदान जब छोड़ेंगे पाँच बिकारों का दोदान जब छोड़ेंगे पाँच बिकार तभी मिटेगा भष्टा चाल जब छोड़ेंगे पाँच बिकार जागो जागो समय पेचानो भारत में भगवान आए है नारी तू महान है नारी तू महान है सम गुरों की खान है नारी जब छग जाएगी नारी जब जग जाएगी स्वर्ग नारा पर लाएगी फैसन दिखावा छोड़ो नारी एक बनेंगे नेक बनेंगे एक बनेंगे हम बदलेंगे हम सुधरेंगे ओम शान्ती ओम शान्ती